दोस्तों नमस्कार, मैं Utkarsh Dwivedi स्वागत करता हूं आपका परीक्षा खबरी में। और आज है 10 मई 2020। 10 मई ये दूसरा रविवार है मई महीने का, और प्रत्येक वर्ष मई महीने के दूसरे रविवार को हम मदर्स डे के रूप में मनाते हैं, मातृ दिवस के रूप में मनाते हैं। हालांकि विश्व के कई देश अलग-अलग डेट्स को मातृ दिवस के रूप में मनाते हैं। फिलहाल इंडिया में इसको मातृ दिवस को 10 मई के दिन मनाया जाता है। मैक्सिमम जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे मई के दूसरे रविवार को ही मनाया जाता है, इसलिए मदर्स डे आज के दिन मनाया जाएगा। तो आप सभी को मदर्स डे की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो let's crack UP exams, ये इस चैनल का नया नाम है। यहाँ पे उत्तर प्रदेश से जुड़ी सभी परीक्षाओं की तैयारी बेस्ट Educators के माध्यम से कराई जाएगी। आपको संपूर्ण सिलेबस सब कुछ आपको एक ही मंच पे प्राप्त होगा। अगर आपको वृहत कार्यक्रम से जुड़ना है, अर्थात पीडीएफ चाहिए, टेस्ट चाहिए और भी सुविधाएं चाहिए, आपको डेली क्विजेस चाहिए, डाउट क्लियरिंग session चाहिए, तो उसके लिए आपको Subscription लेना पड़ेगा, जिसके बारे में अभी बाद में आपको बताऊंगा। आज चूंकि मैं रविवार के दिन साप्ताहिक करेंट अफेयर्स देता हूं, अर्थात अभी तक जो 7 दिन मैंने आपको बताया करंट अफेयर्स, उसका ओवरव्यू करता हूं, रिवाइज एक प्रकार से आपका हो जाता है। तो चलिए आइए देखते हैं कि हमने इस हफ्ते किन किन करंट अफेयर्स के तथ्यों पर चर्चा की। 4 मई के देखिए, हम आपको बता दें कि हम केवल उन्हीं करंट अफेयर्स की चर्चा करते हैं जो आप कंपाइल करके किसी भी परीक्षा में बैठकर आप वो परीक्षा क्वालिफाई कर सकते हैं। 30-35 जो भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, जैसे UPPSC में, वहाँ से आपको इस अकेले वीडियो से अगर करंट की बात करें तो आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस मिल ही जाएंगे। बाद में हम रामायण वीडियो देंगे ही आपको, और अन्यत्र कुछ करने की आवश्यकता नहीं। इसके अलावा आपका जीके जीएस का जो पोर्शन जो मैं डिस्कस करता हूँ साथ में डेली, वो बहुत महत्वपूर्ण है, उसको आप कहीं ना कहीं नोट करते जाइए। जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स मैं बताता हूँ, इससे एक बहुत बढ़िया आपका, अ, सिलेबस के साथ साथ जो है, अ, सामान्य अध्ययन तैयार होता चलेगा करंट अफेयर्स के साथ साथ। तो 4 मई को इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे मनाया गया था, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस। मैंने आपको बताया था ऑस्ट्रेलिया में आग से 5 अग्निशामकों की मृत्यु के बाद से जनवरी 1999 में हुआ था, ये मनाया जाता है मई जनवरी 1999 से इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे। हमने बताया था कि आपको फायर फाइटर्स डे जो मनाया जाता है उसमें एक लोगो आता है जिसमें नीले और लाल कलर का इस्तेमाल किया जाता है। आप अक्सर देखेंगे फायर फाइटर्स जो होते हैं या फायर ब्रिगेड वगैरह, वहाँ पे नीले और लाल कलर का जो प्रयोग किया जाता है उसका कारण क्या है? लाल कलर ये आग का प्रतीक है, खतरे का प्रतीक है, और नीला कलर जल का प्रतीक है, अर्थात जल से आग बुझाई जा सकती है, तो इसलिए नीले और लाल कलर के रिबन का प्रयोग किया जाता है उसके प्रतीक के रूप में। 3 मई को विश्व प्रेस फ्रीडम दिवस था, उसकी थीम मैंने आपको बताई थी journalism without fear and favour. इसके साथ ही मैंने विभिन्न जो इससे जुड़े तथ्य थे चर्चा की थी। कश्मीरी केसर, गोरखपुरी टेराकोटा व मणिपुरी चकहाओ जो कि काला चावल है, इनको जीआई टैग प्रदान किया गया। जीआई टैग के बारे में मैंने आपसे विस्तृत चर्चा की थी। ये भी बताया था कि जीआई टैग अधिनियम जो 1999 था उसके उसके बाद 2003 से जो लागू हुआ, और 2004 में सबसे पहले दार्जिलिंग चाय को दिया गया। और जो controller general of design patent and GI tag ये जो देने का काम करते हैं, उन, उनका ऑफिस कहाँ है हमने आपको बताया था, जिसको कि पेटेंट कार्यालय भी, राष्ट्रीय पेटेंट कार्यालय भी कहते हैं। ये मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और जो कि जीआई टैग देने का कार्य करती है। साथ ही जो आपके पेटेंट अधिनियम है, डिजाइन अधिनियम है, जीआई टैग अधिनियम है, इनका प्रशासन करने का काम भी यही कंट्रोलर जनरल ऑफिस करता है। छत्तीसगढ़ के बारे में बताया था कि मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा अकुशल श्रमिकों को रोजगार देने के मामले में छत्तीसगढ़ सर्वोपरि है। 24% हिस्सा केवल इसका है मनरेगा के तहत रोजगार देने में, 18 लाख से अधिक अकुशल श्रमिकों को रोजगार देने के मामले में। Shivaji in South Block the unwritten history of a proud people, ये महाराष्ट्र के गौरवशाली इतिहास को दर्शाती एक पुस्तक है जिसके लेखक हैं गिरीश कुबेर, याद रखिएगा नाम। 5 मई को अंतर्राष्ट्रीय मिडवाइफ दाई दिवस था। मैंने आपको बताया था डब्ल्यू एच ओ इस वर्ष 2020 को नर्स और मिडवाइफ का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मना रहा है। और उसने जो 7 अप्रैल को जो विश्व स्वास्थ्य दिवस होता है, क्योंकि 7 अप्रैल 1948 को विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी, जिनेवा मुख्यालय है उसका, उसी उपलक्ष्य में अंत विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है 7 अप्रैल को। इस 7 अप्रैल को भी वो जो दिवस था उसकी भी थीम और उसका सब कुछ नर्स और मिडवाइफ पर ही समर्पित था। तो उन्नीस से इंटरनेशनल कन्फेडरेशन ऑफ मिडवाइफ्स द्वारा ये अंतर्राष्ट्रीय मिडवाइफ दिवस मनाया जाता है। देखिए, ये प्रश्न आ सकता है कि इस दिवस को डब्ल्यू एच ओ मनाता है या फिर दो तीन संगठनों का नाम दे देगा, और एक संगठन इसमें से इंटरनेशनल कन्फेडरेशन ऑफ मिडवाइफ्स रहेगा, तो इसी को आप टिक करेंगे। उन्नीस सौ बानवे से ये कन्फेडरेशन जो है ऑफ मिडवाइफ्स मनाता है अंतर्राष्ट्रीय मिडवाइफ दिवस को, न कि डब्ल्यू एच ओ। तो काफ़ी कंफ्यूजिंग रहेगा, इसलिए अभी मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो लोग एग्ज़ाम देने जा रहे हैं UPPSC या UPPSC का, वो याद रखें इस चीज़ को। नैम की बात करें, गुटनिरपेक्ष आंदोलन हमने आपको बताया था, बांडुंग सम्मेलन होता है, उसके बाद बेलग्रेड में इसकी स्थापना होती है। तो 4 मई 2020 को क्या हुआ, आभासी शिखर सम्मेलन होता है नैम का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार इस सम्मेलन में भाग लेते हैं, ये इसलिए महत्वपूर्ण था। और नैम के बारे में कब नैम बना, नेहरू नासिर टीटो की क्या भूमिका रही, और 1961 में इसकी स्थापना किस तरह से हुई, और क्या इसके कार्य हैं, वर्तमान में प्रासंगिकता क्या है, मैंने विस्तार से चर्चा की थी। तो 5 मई वाले वीडियो में आप playlist में जो परीक्षा खबरी है उसमें देख सकते हैं। कोविल पट्टी कदलाई मिलई मितई, कोविल पट्टी कदलाई मिताई एक प्रकार की मिठाई है, मूंगफली कैंडी जिसको हम लोग बोलते हैं, या फिर हमारी तरफ दलपट्टी बोलते हैं इसको। तमिलनाडु को जीआई टैग प्रदान किया गया, ये तमिलनाडु का है ये व्यंजन, और इसको जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो 3 अभी मैंने आपको बताया, चौथा ये अभी 4 को हाल ही में प्रदान किया गया। 6 मई को विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है, और सॉरी ये एक्चुअली 3 मई को मनाया गया था, यहाँ गलती से 6 मई लिख गया है, 3 मई को। दरअसल मई के पहले रविवार को विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है। 11 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से इसकी शुरुआत मुंबई से हुई थी, महत्वपूर्ण है। तो 3 मई यहाँ कर लीजिएगा, मैं इसको जब पीडीएफ दूंगा आपको आज कंपाइल करके तो 3 मई इसको कर दूंगा। मई के पहले रविवार को विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है। एल टू प्रो इंडिया के बारे में मैंने आपको बताया था कि डी पी आई आई टी, जो कि पहले आ, इसको क्या कहते थे, इसको पहले हम औद्योगिक नीति और संवर्धन विभाग कहते थे, ठीक है, अर्थात department of industrial policy and promotion जो इसका पुराना नाम था, अब इसका नाम चेंज होकर के क्या हो गया है, डी पी आई आई टी हो गया है, department for promotion of industry and internal trade. ये कब हुआ, 27 जनवरी 2019 को। इसके और कार्य बढ़ा दिए गए, इसमें मॉडिफिकेशन हुआ, रिफॉर्म हुआ एक प्रकार से। अब डी पी आई आई टी इसका नाम हो गया। अब ये स्टार्टअप्स और जो अन्य कार्य हैं नवोन्मेष के, नवाचार के, वो भी अब देखता है। इसके अलावा एफ डी आई वगैरह की जो नीतियां हैं उससे संबंधित जो फैसिलिटीज़ हैं उसके लिए भी, उसको बढ़ाने के लिए भी कार्य करता है। ठीक, DPIIT, तो इसके द्वारा बौद्धिक संपदा अधिकारों के संबंध में learn to protect, secure and maximise your innovation, जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में एल टू प्रो इंडिया भी कहते हैं, इस नाम की वेबसाइट और मोबाइल ऐप ये लॉन्च किया है। तो DPIIT ने किया है, याद रखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। रूस इस वर्ष के अंत तक आर्कटिक जलवायु व पर्यावरण की निगरानी हेतु तो अपना पहला आर्कटिक एम उपग्रह लॉन्च करेगा। तो आर्कटिक की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए हमने आपको बताया था कि मोज़ेक नामक एक अभियान आर्कटिक के जलवायु के अध्ययन के लिए ये जर्मनी भेज चुका है पिछले वर्ष। मोज़ेक उसने भेजा था, आर्कटिक एम कौन भेज रहा है? रसिया। इसलिए कंफ्यूज आएगा मत जब भी एग्जाम में पूछा जाए। सात मई को कोई विशेष दिवस था नहीं, ठीक है। विश्व हाथ स्वच्छता दिवस जो कि पाँच मई को था, विश्व हाथ स्वच्छता स्वच्छता दिवस जो कि पाँच मई को था, इसकी जो वर्ष 2020 की थीम रही save life clean your hands रही, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ये विश्व हाथ स्वच्छता दिवस मनाया जाता है पाँच मई को। इस बार पूछा जा सकता है क्योंकि सबसे ज़्यादा इस बार इसी पर जोर दिया जा रहा है कोविड नाइन्टीन के चलते, हाथ धोने पर ही। असम क्यों चर्चा में रहा? क्योंकि अफ्रीकी स्वाइन फ्लू का पहला मामला असम में पाया गया। अफ्रीकी स्वाइन फ्लू जो क्लासिकल स्वाइन फ्लू है जो कि एच वन एन वन है उससे अलग है, उससे ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि जो आपका सी एस एफ है अर्थात क्लासिकल स्वाइन फ्लू है एच वन एन वन है, वो एक छोटा आर एन ए वायरस है और उसकी वैक्सीन उपलब्ध है, जबकि अफ्रीकी स्वाइन फ्लू का की वैक्सीन अभी तक नहीं बनाई जा सकी और ये एक बड़ा डी एन ए वायरस है, इसलिए घातक है। तो इसका जो पहला मामला था, और ये एस्फेरविरिडे फैमिली का डीएनए वायरस है, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। और देश में, भारत में पहली बार ये वायरस आया और ये आया है चाइना के थ्रू, ठीक। हालांकि इसका जन्म दोनों वायरसों का, स्वाइन फ्लू का और जो अफ्रीकी स्वाइन फ्लू है, इन दोनों का ही जन्म अफ्रीका से ही हुआ है, लगभग उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ बीस के आसपास हुआ था। और इस वायरस के आने के बाद से अट्ठाईस सौ उनतीस सौ लगभग तीन हज़ार के आसपास या उससे अधिक सुअर जो है मर गए, ठीक। और ये इसका जो इस डिजीज़ की जो सारी चीज़ें हैं, सिम्टम्स हैं, वो सब क्लासिकल स्वाइन फ्लू की ही तरह हैं, ये भी श्वसन तंत्र को ही प्रभावित करता है।
शुरू में तेज बुखार होगा, बाद में श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है और अंततः मृत्यु हो जाती है। मानव विकास रिपोर्ट 2019 के बारे में मैंने आपको बताया था कि UNDP United Nation Development Programme द्वारा 1990 से इस रिपोर्ट को प्रकाशित किया जाता है। इस रिपोर्ट में पांच प्रकार के सूचकांक हैं। कौन-कौन से? मानव विकास सूचकांक जो कि 1990 से ही जारी होता है, एचडीआई। इसके अलावा जो अन्य चार हैं ये बाद में जोड़े गए, जिसमें से असमानता संयोजित एचडीआई 2010 में, लैंगिक असमानता सूचकांक 2010 से, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक जो कि एमपीआई है 2010 से, और सबसे बाद में जोड़ा गया लैंगिक विकास सूचकांक जीडीआई 2014 से। तो ये पांच सूचकांक इस रिपोर्ट में सम्मिलित होते हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण और सबसे ज़्यादा चर्चित एचडीआई होता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है, जो कि 2019 में जो रिपोर्ट आई उसमें भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर रहा कुल एक सौ नवासी देशों में, और 2018 में भारत की स्थिति 130 थी, तो एक स्थान का सुधार हुआ है, मामूली सुधार। नॉर्वे जो है टॉप पे रहा पहले स्थान पे, फिर स्विट्जरलैंड, तीसरे स्थान पे ऑस्ट्रेलिया, चौथे पे आयरलैंड, पांचवें पे जर्मनी और छठे पे हांगकांग, और सबसे अंतिम स्थान पे जो रहा नाइजर रहा, सबसे निचले पायदान पे। 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस, हमने इसकी पूरी कहानी आपको बताई थी कि किस तरह से हेनरी डुनांट ने एक युद्ध देखा सोल्फेरिनो में, इटली में, और वहाँ पर जो अनुभव रहा उसको एक किताब में इन्होंने उकेरा, ए मेमोरी ऑफ सोल्फेरिनो में। और इसमें उन्होंने एक जो युद्ध द्वारा प्रभावित लोग होते हैं, घायल लोग होते हैं और युद्धबंदी होते हैं, उनके भले के लिए एक संगठन की या एक संस्था की स्थापना की बात कही थी। एक वर्ष बाद ही इनकी इस बात पर विचार किया गया और विश्व रेड क्रॉस संस्था जो है, अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना हुई। और बाद में हेनरी डुनांट को 1901 में ये पहले नोबेल पुरस्कार विजेता थे, शांति के पहले नोबेल पुरस्कार से इनको नवाजा गया था। इनका नाम महत्वपूर्ण है। और रेड क्रॉस जो सोसाइटी है उसको भी 3 बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। बाकी कहानी मैंने आपको बताई ही थी। विशाखापट्टनम की बात करें तो एलजी पॉलीमर प्लांट में गैस रिसाव हुआ, जिसमें से स्टायरीन या स्टीरीन गैस निकली, जो कि एक प्राणघातक गैस है, अर्थात ये अगर श्वसन मार्ग में चला जाए तो प्राण निकाल देता है। आपने देखा होगा किस तरह से लोगों की जान गई काफ़ी। तो एलजी कैम एक कंपनी है साउथ कोरिया की, उसी का यह प्लांट था। पहले तो भारत का था, बाद में इसने अधिग्रहण कर लिया था। तो प्लास्टिक बनाने का, कृत्रिम प्लास्टिक निर्माण का प्लांट है, जिसमें कि स्टीरीन गैस का प्रयोग होता है। इस गैस के रिसाव से, जो कि पाइप कोई लीक कर गई थी, तो उससे रिसाव हुआ और काफ़ी इससे नुकसान हुआ। लास्ट एट होम ये क्या है? ये यूनिसेफ की एक रिपोर्ट है, ठीक, यूनिट यूनिसेफ की एक रिपोर्ट है, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड इसको बोलते हैं, उसकी एक रिपोर्ट है। 2019 में लगभग 19 मिलियन बच्चे संघर्ष व हिंसा के कारण अपने ही देशों में विस्थापन में रह रहे थे, इस रिपोर्ट में यह कहा गया है, जो कि अब तक का सर्वाधिक ये आंकड़ा है। लास्ट एट होम पूछा जा सकता है। Vijayant at Kargil the life of a Kargil hero, ये एक 22 वर्षीय सिपाही थे सेना के, ठीक है, विजयंत एट कारगिल, विजयंत जी। और इनके जो पिता हैं V S V N Thapar, colonel V N Thapar ने इनके ऊपर इनकी शहादत और इनके जो पर्सनल लाइफ है, किस तरह से ये कितने वीर थे, ठीक है, निजी लाइफ में कितने साहसी थे, ये सब उन्होंने इस पुस्तक में लिखा हुआ है। तो Vijayant at Kargil the life of a Kargil hero. सुरक्षित दादा ये कारगिल में के युद्ध में मारे गए थे, ठीक है, शहीद हुए थे। सुरक्षित दादा दादी व नाना नानी अभियान ये नीति आयोग व पीरामल फाउंडेशन द्वारा वरिष्ठ नागरिकों हेतु चलाया गया है। चूँकि आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से सबसे ज़्यादा अगर प्रभावित कोई है तो वरिष्ठ नागरिक हैं, तो उनकी सुरक्षा के लिए पीरामल फाउंडेशन के साथ नीति आयोग ने एक जागरूकता अभियान चलाया जिसका नाम है सुरक्षित दादा दादी व नाना नानी अभियान। डीपीएस नेगी ये महानिदेशक नियुक्त हुए हैं श्रम ब्यूरो के, ठीक है ना। मुस्तफ़ा अली अल कदीमी ये इराक के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। भारत अल्कोहल युक्त सैनिटाइजर के निर्यात पर भारत ने प्रतिबंध लगा दिया। क्यों प्रतिबंध लगा दिया? क्योंकि यहाँ पर डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो डिमांड को पूरी करने के लिए भारत ने इस पर निर्यात लग, निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया। अधीर रंजन चौधरी को लोक लेखा समिति का दोबारा अध्यक्ष चुन लिया गया है। इसके पहले भी अध्यक्ष थे, चूँकि एक वर्ष का होता है कार्यकाल लोक लेखा समिति का, प्रत्येक वर्ष इसमें चुन नियुक्त किए जाते हैं जो सदस्य और अध्यक्ष हैं, जिनमें पंद्रह सदस्य होते हैं लोकसभा के, सात राज्यसभा के होते हैं, और अध्यक्ष परंपरागत रूप से जो विपक्ष का नेता होता है लोकसभा में उसको नियुक्त किया जाता है स्पीकर के द्वारा। लॉन्ग मार्च फाइव बी ये चाइना का सबसे बड़ा वाहक रॉकेट हुआ है जो कि लॉन्च हुआ। इसका पहला लॉन्चिंग थी, पहला सफलतापूर्वक प्रक्षेप, ये प्रक्षेपण था किसका, लॉन्ग मार्च फाइव बी का। वंदे भारत मिशन की बात करें तो ये मिशन कैसा है, खाड़ी व अन्य देशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने हेतु नागरिक विमानों नौसैनिक जहाज़ों द्वारा ये अभियान चलाया गया भारत सरकार के द्वारा, वंदे भारत मिशन याद रखिएगा।
9 मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, ये कल था, वर्ष 2006 से इसको मनाया जाता है और दो बार वर्ष में मनाया जाता है, एक मई में और एक अक्टूबर में। और मई और अक्टूबर के दूसरे शनिवार को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। इस बार की जो थीम है बर्ड्स कनेक्ट आवर वर्ल्ड। तो भारत में जो प्रवासी पक्षी आते हैं उनके बारे में पढ़ लीजिए। प्रवासी पक्षी वो होते हैं जब विषम परिस्थितियों में अपना एक जो स्थान रहता है, वास्तविक स्थान, उसको छोड़ करके अन्य अनुकूल स्थान पे चले जाते हैं। तो जो प्रवासी पक्षी भारत में आते हैं महत्वपूर्ण, उनको जानते रहिए। आता है प्रश्न यहाँ से। साइबेरियन सारस जो सब, जो कि सबसे महत्वपूर्ण है, ये दुनिया का सबसे बड़ा उड़ने वाला पक्षी है और साइबेरिया के जंगलों से प्रतिवर्ष सर्दियों के मौसम में केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में वहाँ पर आया है, आता है। अमूर फाल्कन ये अफ्रीका से भारत आता है। राजहंस जिसको ग्रेटर फ्लेमिंगो भी कहते हैं, जो कि अफ्रीका, यूरोप और भारत में पाया जाता है, तो अफ्रीका और यूरोप से भारत में आता है गर्मी के दौरान। रोजी पेलिकन ये प्रजनन हेतु प्रवास करता है, इसलिए महत्वपूर्ण है, यूरोप से भारत आता है। एशियाई कोयल ये जो है ऑस्ट्रेलिया, सॉरी सिंगापुर से आता है। गर्मियों के मौसम में सिंगापुर में बहुत ज़्यादा विकट गर्मी पड़ती है और उस विषम परिस्थिति से बचने के लिए भारत में पुडुचेरी में शरण लेता है एशियाई कोयल। ईरान गिरती मुद्रा के चलते, चूँकि अमेरिका ने तमाम तरह के प्रतिबंध लगा रखे हैं ईरान पे, तो रियाल से चार शून्य की इसने कटौती कर ली है और ईरान की जो राष्ट्रीय मुद्रा रियाल है उसको बदल करके बदल करके टोमन कर दिया जाएगा। रोमन नहीं है, टोमन कर दिया जाएगा। UNEP United Nation Environmental Programme, इसके बारे में मैंने आपको बताया था सब। दिया मिर्जा को राष्ट्रीय सद्भावना दूत जो कार्यकाल था उनका समाप्त हो रहा था 2020 में, 2022 तक बढ़ा दिया है, दो वर्ष तक बढ़ा दिया है। दिया मिर्जा अभिनेत्री भारतीय हैं ही, साथ ही संयुक्त राष्ट्र की स्थिरता विकास लक्ष्य की अधिवक्ता भी हैं, उसकी वकालत भी करती हैं। यूएनईपी के बारे में मैंने आपको बताया था, इसकी स्थापना के बारे में, किस तरह से इसकी स्थापना हुई 5 जून 1972 को। इसके पहले स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था जो कि पर्यावरण पर मानव सम्मेलन था, पहला मानव सम्मेलन था पर्यावरण पर चिंता व्यक्त करने के लिए। इसी के तुरंत बाद 5 जून 1972 को यूएनईपी की स्थापना हुई, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम की, और उसी 5 जून के उपलक्ष्य में ही विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। उत्तर प्रदेश की बात करें तो राज्य के प्रत्येक जिले के अस्पतालों में वेंटिलेटर वाले बेड की सुविधा वाला देश का यह प्रथम राज्य बन गया है। बाकी बातें हमने आपसे की ही थी। देखो अपना देश, ये लोगो डिजाइन प्रतियोगिता है, किसके द्वारा? पर्यटन मंत्रालय के द्वारा। कौन है? प्रहलाद प्रहलाद सिंह पटेल इस समय पर्यटन मंत्री हैं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी, इसने मौसम पूर्वानुमान में पीओके को शामिल कर लिया है, तो एक महत्वपूर्ण ये बात हुई है, इसलिए पूछा जा सकता है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग जो कि अब विश्व मौसम विज्ञान संगठन का एक सदस्य है, कब से सदस्य है मैंने आपको बताया था, सब कुछ कंप्लीट। 1875 में तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना हुई थी, ठीक है। और इसमें मैंने आपको बताया था कि हेनरी फ्रांसिस ब्लैनफर्ड पहले संवाददाता थे इसके। बाद में 27 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को विश्व स्वास्थ्य संगठन का ये सदस्य बन गया था, ठीक है, 27 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। और विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है दोस्तों, ये आ, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का सदस्य 27 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को बना था ये। और इसका जो मुख्यालय दोस्तों नई दिल्ली में है, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत ही आता है, ठीक है, आईएमडी। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का जो की जो स्थापना हुई थी, अर्थात यूएन के एक विभाग के रूप में जो स्थापित हुआ था 23 मार्च 1950 को। कहाँ है इसका मुख्यालय? विश्व मौसम विज्ञान संगठन का जेनेवा में है, स्विट्जरलैंड में। और 23 मार्च 1950 को यूएन के एक विभाग के रूप में स्थापित हुआ था, इसीलिए 23 मार्च को प्रत्येक वर्ष विश्व मौसम विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि 23 मार्च 1950 को जब इसकी स्थापना हुई विश्व मौसम विज्ञान संगठन की, तो 27 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को ही कैसे आईएमडी सदस्य बन गया इसका? तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अक्टूबर 1947 में ही संधि हो गई थी विश्व मौसम विज्ञान संगठन संबंधित। 23 मार्च 1950 को यह स्थापित किया गया था। तो ये संधि जो हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में ही हो गई थी, तो उन्नीस सौ उनचास में भारत जो है इसका इस संधि से जुड़ गया। मेरे कहने का मतलब यह है, ठीक है। तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन से कब जुड़ा? 27 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। ध्यान रखिएगा, ये पूछा भी जाता है। और अगर आपने लर्निंग ऐप अभी तक डाउनलोड न किया हो, Unacademy लर्निंग ऐप, तो इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लें। यहाँ पर कोई भी विषय, किसी भी एजुकेटर को आप सर्च करेंगे, कोई टॉपिक सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा, आप आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। या फिर चाहें तो Subscription लेकर के पढ़ाई कर सकते हैं। Subscription आपको एक मंथ से लेकर के दो साल तक के उपलब्ध हैं, अर्थात एक साल एक महीने से लेकर आप दो साल तक का एडमिशन ले सकते हैं। प्रशुल्क कुछ उसमें लगेगा, जो भी Subscription चार्जेस हैं देकर पढ़ सकते हैं। हमारा रेफरल कोड अगर आप यूज़ करते हैं, रेफरल कोड है UD10 मेरा, ये यूज़ करते हैं तो किसी भी कोर्स में आपको छूट मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको अवश्य अगर आपको ज्वाइन करना है तो UD10 referral code अवश्य यूज़ करिएगा, ठीक है ना।
तो 12 महीने का कोर्स में जैसे सात हज़ार रुपये आपका लग रहा है, तो 24 महीने कोर्स में उसी कोर्स में इक्यानवे सौ रुपये लगेंगे। तो आपका दो वर्ष का जो फ़ी रहेगी वो कम पड़ रही है, तो आप चाहें तो दो साल के लिए Subscription ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं आराम से, तब तक आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो UD10 आप याद रखिएगा रेफरल कोड। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।